अगर आपको कभी ये मचली चिपक जाए तो तुरन्थी डॉक्टर के पास चले जाना इस मचली पे बने ये प्लेट जैसे पार्ट की मदद से वो इंसानों और मचलीयों पे चिपक जाती है ये मचली हमेशा ही बड़ी मचलीयों की तलाश में रहती है और जैसे ही मिलती है ये उनसे चिपक जाती है और खास करके शार्क, डॉल्फिन और वेल जिससे ये बिना मेहनत के तेरती रहती है और इन्हें फ्री का खाना भी मिल जाता है और साथी मैंने किसी सिकारी का भी डर्द नहीं रहता और ऐसा करने से बड़ी मचली का भी फाइदा होता है ये छोटी मचली ओस्ट मचली के स्किन से उस पेरासाइट खा जाती है जिससे उसे कोई infection नहीं होता लेकिन कभी-कभी ये ऐसे इंसानों को भी चिपक जाती है और इसका नाम है शकरफीज